Hello everyone, welcome to my YouTube channel Sudha kitchen queen. मैं हूं सुधा और आप सभी के लिए लेकर आई हूं patal aloo dum की एक ऐसी रेसिपी बिना लहसुन प्याज की और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बहुत ही टेस्टी। आप इस patal aloo dum को बना सकते हैं। तो चलिए करते हैं शुरू।
Patal aloo dum बनाने के लिए ना पहले हम यहाँ पे कच्चे आलूओं को छील के बीच से मतलब ऐसे काट दिए हैं, काट के यहाँ पे डायरेक्टली ऑयल में हमें फ्राई करना है। तो आप यहाँ पे सरसों का फिर रिफाइंड कोई भी तेल ले सकते हैं। हल्दी और नमक ऑयल में ही डालकर मतलब आलूओं को डाल दें, फिर उसमें हल्दी नमक डाल दें। डालने के बाद इन्हें इन्हें फ्राई कर लें। और यहाँ पे हम पटल को भी फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे पटल को बीच से मैं ऐसे टुकड़े टुकड़े कर ली हूँ और इसमें भी सेम प्रोसेस हल्दी और नमक डाल के इन्हें भी अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो मैं पटल को थोड़ा ढक के फ्राई कर लेती हूँ और आलू को भी अब ढक के फ्राई करें क्योंकि हम उसे उबाले नहीं हैं। तो पटल और आलू दोनों ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। यहाँ पे मसाले तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए लगेगा हमें यहाँ पे मगज, काजू और पोस्ता यानी कि खसखस, और वहाँ पे हम टमाटर, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट बना लेंगे। तो पहले क्या करना है, इसमें हमें डाल देना है टमाटर, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। तो आप पहले इसका पेस्ट डालें, फिर हम इन्हें ना हल्का मतलब पका लेंगे इन्हें, ताकि इसका थोड़ा सा कच्चा फ्लेवर निकल जाए। तो जब ये अच्छे से पक जाए ना, उसके बाद ना हम इसमें डालेंगे काजू, मगज और खसखस का पेस्ट। तो अब हम इसमें ये वाला पेस्ट ऐड कर देते हैं और इन्हें अच्छे से कर लेंगे मिक्स। ग्राइंडर में जितने भी पेस्ट लगे हुए हैं पूरा अच्छे से यूज़ कर लेंगे, थोड़ा सा पानी भी ऐड वैड करके। अभी इन्हें ना अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और आप इसे चलाते रहें क्योंकि काजू वगैरह का पेस्ट है ना तो ये थोड़ा चिपकने लगता है। तो पहले हम इन्हें अच्छे से चला लेंगे कुछ इस तरह से। चलाने के बाद ना अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देते हैं जो मिक्सर में लगा हुआ था, उन्हें डाल के इन्हें फिर से अच्छे से कर लेंगे मिक्स। अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक और हमें इसमें ऐड करनी है चीनी थोड़ी सी, इससे टेस्ट बैलेंस रहेगा और अच्छा टेस्ट भी आता है। थोड़ी सी कसूरी मेथी और हम इसमें अब डाल देंगे गरम मसाला पाउडर। तो इसमें हम थोड़ा गरम मसाला पाउडर ऐड कर दे रहे हैं। आप चाहे तो इसमें थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च भी डाल दें और इन्हें डाल के इन्हें अच्छे से कर लेना है मिक्स। अभी इसमें में कोई भी मसाले नहीं लगेंगे, बस इन्हीं मसालों को ना हमें अच्छे से पका लेना है ताकि मसालों में से तेल अलग हो जाए, मसाले एकदम अच्छे से पक जाए। तो इन्हें हम ढक के इन मसालों को ना अच्छे से पका लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे जो मसाले हैं ना बहुत ही अच्छे से पक चुके हैं। तो बस मसाले जब ऐसे ही पक जाए उसके बाद हम इसमें डाल देंगे भुना हुआ आलू और भुना हुआ पटल। बस इन्हें डाल के ना इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना और मिक्स करके ना इन्हें ढक के एक बार इसी तरह से पकने देंगे। उससे क्या होगा ना कि पटल में और आलू में दोनों में ही मसाले अच्छे से मतलब अच्छे से मिक्स हो जाएँगे और पूरा मसाले ना अंदर तक आलू के चले जाएँगे। बस इन्हें ऐसे डाल के ना इन्हें आप ढक के थोड़ा मतलब इसके साथ मसालों के साथ भी ना थोड़ा आलू और पटल को भून लें। तो यहाँ पे ना आप उबले हुए आलू का ना इस्तेमाल करें, आप इसी तरह से कच्चा आलू को काट के फिर उसे फ्राई करके डालो, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। एक साइड रख दे गर्म पानी और इसमें हमें गर्म पानी डाल देना है। तो जो कि आलू उबले हुए नहीं हैं तो इन्हें पकने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। इसके लिए हमें इसमें ना थोड़ा सा ज़्यादा पानी का ज़रूरत पड़ेगा। तो इसमें मैं थोड़ा सा और पानी ऐड कर देती हूँ और पानी थोड़ा और डालने के बाद से ना इन्हें ढक के ना मीडियम टू लो फ्लेम पे पकना, पकाना है। मैं इसमें कुछ मिर्च डाली हूँ काट के, तो इसमें आप, मैं थोड़ी हरी मिर्च डाल देती हूँ, आपको जितना तीखा पसंद हो उस हिसाब से आप इसमें हरी मिर्चें डाल दें। डाल के चलिए प्लेट को हटा लेते हैं, फिर से ढक्कन को हटा के इन्हें एक बार चला लेंगे। तो अभी भी इसमें बहुत ही ज़्यादा ग्रेवी भी है और अभी आलू वगैरह ना थोड़े पके भी नहीं हैं, तो मैं इन्हें ना थोड़ा देर के लिए और ढक के ना आराम से पकने देती हूँ। तो चलिए इसको फिर से ढक्कन को हटा लेते हैं और इन्हें कर लेते हैं, मिक्स कर लेंगे और थोड़ा चेक भी कर लेंगे। तो यहाँ पे इस तरह से अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसे थोड़ा सा चेक कर लेती हूँ। तो अभी ये हमारे पटल और आलू दोनों ही बहुत ही अच्छे से ना पक चुके हैं और ये सब्ज़ी ना बन के तैयार है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाली है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।